Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम जुनैद है। कैसे हैं आप सब? तो आज हम बात करने वाले हैं एप्पल ने जो अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है, जिसे हम बोलते हैं बैटरी पैक। ये MagSafe की मदद से आपके iPhone 12 में आपकी बैक पे जो है स्टिक हो जाता है और आपके फ़ोन को करता है चार्ज। और इसके ज़रिए एप्पल ने जो अपने आईफोन में हिडन फीचर्स छुपा के रखा हुआ था, अभी तक लॉन्च नहीं किया था, उसे लोगों के सामने नहीं लाया था, बस इसकी आप र्यूमर्स और जो है इसकी लीक्स सुन रहे थे कि एप्पल अपने आईफोन में बैक charging, reverse charging जिसको बोलते हैं, वो लेकर के आने वाला है। तो जैसा कि इसकी हेल्प से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आपके आईफोन में जो भी iPhone 12 यूज़र हैं वो इसका मज़ा ले पाएंगे। अपने आईफोन में बैक पे इसे लगाकर बैटरी पैक को रिवर्स चार्जिंग का आप मज़ा ले सकते हैं। अपने किसी भी एप्पल प्रोडक्ट को रिवर्स चार्जिंग की हेल्प से चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके डिज़ाइन के बारे में, इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पर आपको ये वाइट कलर में देखने को मिल जाता है। अभी एप्पल ने इसे लॉन्च नहीं किया है, अभी ये आपको एप्पल की वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं दिखाएगा, आप इसे अभी नहीं बुक कर सकते। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो लोगो है, एप्पल लोगो जो बना हुआ है, ये ऊपर के साइड में बना हुआ है, सेंटर में नहीं बना हुआ है। वो इसलिए बना हुआ है ऊपर साइड में क्योंकि अगर आप अपने iPhone 12 में देखते हैं, आपके iPhone 12 में सेंटर में एप्पल लोगो दिया होता है। तो जब आप अपने MagSafe battery pack को अपने आईफोन के बैक पे चिपकाएंगे, स्टिक करेंगे मैग्नेट की हेल्प से, तो ये जो एप्पल लोगो है ये आपका सेंटर में आ जाएगा, जो कि एप्पल वालों ने बहुत ही अच्छे से ध्यान में रखा हुआ है इस चीज़ को, जिससे आपका बैक पे जो एप्पल लोगो दिखता है वो सेंटर में आ जाएगा, जैसा कि आपके फ़ोन में बना होता है वैसे ही ये आपके बैटरी पैक पे भी दिखाई देगा बैक से सेंटर में। तो आप देख सकते हैं कितना एप्पल छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखता है। और आपको इसमें देखने को मिल जाएगी चार्जिंग पोर्ट, जो कि लाइटनिंग से चार्ज होता है, लाइटनिंग केबल से आपकी चार्ज हो जाएगा। आपको इसके साथ ना ही चार्जर मिलेगा ना ही केबल मिलेगी, सिर्फ आपको ये बैटरी पैक मिलता है। जैसा कि आप सामने देख पा रहे होंगे, इसे आप अपने आईफोन के चार्जर से ही चार्ज कर सकते हैं। इसके साथ में आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्जर नहीं मिलता है, ना ही केबल मिलती है, आपको सिर्फ ये बैटरी पैक मिलता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो यूएस डॉलर में ये 99 यूएस डॉलर का प्राइस इसका लॉन्च हुआ है, जो कि आप इसकी वेबसाइट पे जा कर के, एप्पल की वेबसाइट पे जा कर के चेक कर सकते हैं। और इंडिया में आपको इसका प्राइस कुछ 10,900 के आसपास का देखने को मिल जाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा है इस प्रोडक्ट के लिए। तो आप अगर यूज़ करना चाहते हैं, आप इसे लेना चाहते हैं, तो आप एप्पल की वेबसाइट पर जा कर के वहाँ से आप इसे बुक कर सकते हैं, जो कि अभी अवेलेबल नहीं है, बट आने वाले टाइम में ये अवेलेबल हो जाएगा। तो अगर आपको लेना हो तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जा कर के इसे चेकआउट कर सकते हैं। मेरे हिसाब से तो ये बहुत ही महंगा है, इतना महंगा जो पावर बैंक है हमें लेना नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप शौकीन हैं एप्पल प्रोडक्ट के तो आप इसके लिए जा सकते हैं, आप इसे यूज़ करने के लिए ले सकते हैं। ये MagSafe की मदद से आपके iPhone 12 में आराम से चिपक जाता है, स्टिक हो जाता है और आपके फ़ोन को वायरलेसली चार्ज कर देता है। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। तो अभी सबसे ज़रूरी चीज़ बात कर लेते हैं इस MagSafe battery pack के स्पेसिफ़िकेशंस के बारे में, जो कि आता है। इसकी कैपेसिटी है 1460 mAh की, जो कि 7.62 वोल्ट के साथ आती है। और अगर आप iPhone 12 यूज़र हैं तो आप इसके लिए जा सकते हो अगर आपको लेना चाहिए। वैसे तो इसकी प्राइस बहुत हाई है, इसके स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आपको 2000 के रेंज में थर्ड पार्टी पावर बैंक आराम से मिल जाते हैं, जिनकी कैपेसिटी होती है थर्टीन थाउजेंड एम ए एच की। तो मैं तो रिकमेंड नहीं करूँगा कि आपको इसके लिए जाना चाहिए, लेकिन अगर आप एप्पल प्रोडक्ट्स के शौकीन हैं, आप उसे यूज़ करना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं इसके लिए। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो अभी बात कर लेते हैं इसके सपोर्ट के बारे में। तो अगर आप iPhone 12 मिनी 12 या फिर 12 प्रो इनमें से कोई भी फ़ोन यूज़ करते हैं जो कि iPhone 12 सीरीज़ है, तो आप इसके लिए जा सकते हैं, आपके लिए ये यूज़ेबल है। और अगर आप इससे डाउन के फ़ोन यूज़ करते हैं, जैसे iPhone 11 हो गया, iPhone 10 हो गया और और भी इसके नीचे के फ़ोन जितने भी हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि उनके साथ आप इसे कंपैटिबल यूज़ कर सकते हैं तो नहीं, आप सिर्फ इसे एक वायरलेस चार्जर चार्जर की तरह यूज़ कर पाएंगे अपने ओल्ड आईफोन्स के साथ। इसका जो नया फीचर है ये सिर्फ iPhone 12 में अनलॉक करता है, जो कि आपको रिवर्स चार्जिंग वाला फीचर्स देखने को मिल जाता है एप्पल के MagSafe battery pack के साथ। इसके लिए जो एप्पल अपना आरसी वर्जन iOS update करने वाला है उसमें आपको ये फीचर अनलॉक होता हुआ दिखाई देगा, जैसा कि एप्पल से पता चला है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, iPhone 12 जब लॉन्च हुआ था तो इसे एप्पल ने MagSafe के साथ लॉन्च किया था, जिसकी वजह से इसके पीछे एक मैग्नेट की रिंग होती है। उस मैग्नेट की हेल्प से ये जो battery pack है एप्पल का MagSafe battery pack अच्छे से मैग्नेट की वजह से उस पर चपक जाता है और आपको अच्छी चार्जिंग प्रोवाइड करता है। और अगर आप iPhone 12 के नीचे की सीरीज़ यूज़ करते हैं तो उसके लिए सिर्फ आप इसे एक वायरलेस चार्जर की तरह यूज़ कर पाएंगे, एक वायरलेस पावर बैंक की तरह। तो मैं उनके लिए रिकमेंड नहीं करूँगा जो iPhone 11, iPhone 10 यूज़ करते हैं, तो वो इस एसेसरीज़ के लिए के बारे में मत सोचें लेने के लिए, टोटली पैसा वेस्ट है। और अगर आप iPhone 12 यूज़र हैं तो आप इसके लिए जा सकते हो, और अगर आपको इसे यूज़ करना है तो। तो इसकी जो एम ए एच बैटरी कैपेसिटी है बहुत ही कम है, और जो इसका रेंज है टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड बहुत ज़्यादा है।
मैं तो इसे रिकमेंड नहीं करूँगा। इन फ्यूचर हो सकता है मैं इसे अपने iPhone 12 के साथ यूज़ करने के लिए ले सकता हूँ, मैं इसकी वीडियो बनाने के लिए ले सकता हूँ। तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहें। हो सकता है आगे फ्यूचर में मैं आप लोगों के साथ इसका एक्सपीरियंस शेयर करूँ और जल्दी ही जैसे ही ये लॉन्च होता है तो इसके बारे में मैं और भी आपको डिटेल देने की कोशिश करूँगा। और भी एप्पल के प्रोडक्ट का रिव्यू और उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिल जाए। तो चलिए अब मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and take care. Thanks for watching.